पति पत्नी और वो वो का मतलब पत्नी की सौतन। अब बात सौतन की है तो ये असल जिंदगी है और यहाँ कोई भी महिला अपनी सौतन को बर्दाश्त नहीं कर सकती। ऐसा ही हुआ है पटना में, जहाँ बीच सड़क पर हाई वोल्टेज ड्रामा चलता रहा और एक महिला ने अपनी सौतन की जमकर पिटाई कर दी। घंटों तक ये सब चलता रहा और फिर ये झगड़ा सिर्फ दो महिलाओं का नहीं बल्कि सार्वजनिक लड़ाई में तब्दील हो गया और इन सब के बीच बिहार पुलिस को इसकी भनक तक नहीं लग पाई। आपने ये सब फिल्मों में देखा होगा, सुना होगा, लेकिन बीते कल को ये नजारा बीच सड़क पर देखने को मिला है। तो क्या है पूरी खबर आपको बताते हैं। उसके पहले नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना, कैमरा पर्सन ओम प्रकाश के साथ। प्यार एक ऐसा रिश्ता है जिसमें डूबने के बाद सही गलत का फर्क नहीं रह जाता। जब किसी को प्यार हो जाता है तो बस वो उस एहसास में डूबे रहना चाहता है, लेकिन वो प्यार में हद तब पार करता है जब उसके और उसके प्रेमी के बीच कोई तीसरा आ जाता है। ऐसा ही कुछ हुआ है पटना में, जहां पति पत्नी और वो की कहानी कुछ ऐसी है जिसमें तीसरे की पिटाई जोरदार हुई है। बता दें, पटना में पति के लिए दो महिलाएं आपस में लड़ गई हैं और लड़ाई ऐसी जहां पति दूसरी शादी करके घर आता है और बस वहीं पर दोनों पत्नियां आपस में भिड़ गईं और एक दूसरे का बाल पकड़कर खींचते हुए लड़ाई करते हुए नजर आई हैं, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर बड़े तेजी से वायरल हो रहा है। वीडियो में ये साफ नजर आ रहा है कि दोनों को एक दूसरे का बाल खींच रही हैं तो वहीं एक दूसरे को लात घूसे से भी नवाज रही हैं। दोनों महिलाओं के बीच झगड़ा देख वहां महिलाएं इकट्ठा हो गई और फिर चप्पल जूते चलने लगे। करीब दो घंटे तक ये लड़ाई हाई वोल्टेज ड्रामा हुआ। उसके बाद थाना क्षेत्र में चलता रहा, लेकिन पुलिस को इसकी भनक तक नहीं लगी। जी हाँ, थाना पास में ही था, लेकिन पुलिस को इसकी कोई जानकारी नहीं। अजीबोगरीब मामला बाढ़ थाना क्षेत्र के वालीपुर मोहल्ले का है, जहां के रहने वाले पप्पू राम ने समियागढ़ लक्ष्मीपुर की रहने वाली रानी कुमारी के साथ शादी की थी और उनके दो बच्चे भी हैं। लेकिन इसके बावजूद भी पप्पू राम ने मोहल्ले की दूसरी महिला से प्यार कर उसके साथ फरार हो गए थे और अब अचानक से अपने घर दूसरी बीवी को लेकर पहुंचते हैं। अब जब कोई पत्नी सामने अपनी सौतन को देखेगी तो आग बबूला होना तो बनता है। बस वहां भी कुछ ऐसा ही हुआ। अपनी सौतन को अपनी आंखों के सामने देख पप्पू राम की पत्नी, पहली पत्नी इसे रहा नहीं गया और वो बस जूते चप्पल की बरसात कर डाली उसकी दूसरी बीवी पर। एक अनार सौ बीमार तो आपने सुना होगा, लेकिन यहाँ एक अनार था और बीमार बस दो थी, यानी कि एक पति और दो पत्नी के बीच की ये खबर मोहल्ले में एकदम आग की तरह फैल गई और लोग बस उन्हीं सौतन की लड़ाई के बारे में अब बातें कर रहे हैं।
पप्पू राम को लेकर हुए विवाद में दोनों पत्नियां एक दूसरे को गाली गलौज कर मारते पीटते हुए नजर आ रही हैं। इतना ही नहीं बल्कि बीच सड़क पर यह ड्रामा चलते रहा और कोई उन्हें रोकने वाला नहीं था। पुलिस प्रशासन का क्या ही कहे, उन्हें तो कोई भी खबर तब मिलती है जब सोशल मीडिया पर कोई वीडियो वायरल हो जाता है, वरना उसके पहले उनको कोई भी, किसी भी खबर की जानकारी नहीं होती और एक्शन लेना तो दूर की बात है। लेकिन बात अगर किसी तीसरे की एंट्री की करें हम, तो पति पत्नी का रिश्ता दुनिया का सबसे अनमोल रिश्ता होता है। इस बंधन में जितना प्यार और विश्वास होगा, ये रिश्ता उतना ही ज्यादा मजबूत होता है। लेकिन आजकल कई सारे ऐसे मामले सामने आते हैं जिसमें पति या पत्नी एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर कर लेते हैं, यानी कि अपने पार्टनर को छोड़कर किसी तीसरे व्यक्ति के साथ रिश्ता बनाते हैं। ऐसे में उनको ये बात समझने की जरूरत है कि एक दूसरे को समय दे, प्यार दे, एक दूसरे को समझने की कोशिश करे और साथ ही अगर उनके रिश्ते में कोई परेशानी आती है तो उसे सॉल्व करने की कोशिश करे, ना ही किसी और के प्रति आकर्षित होने होने की। अब आप इस मामले को किस तरीके से देखते हैं और साथ ही जो ये मामला सामने आया है पटना से, ऐसे में एक तो पुलिस प्रशासन को इसकी कोई खबर नहीं लगी और दूसरी जब लोग ऐसा तमाशा होते सड़क पर देख रहे थे तो उन्हें भी एक्शन लेना था, उन्हें भी इस लड़ाई को रोकनी थी, भले बाद में इसको किसी और तरीके से सुलझाया जा सकता था, लेकिन लोग भी तमाशा देखते रहे, वीडियो बनाते रहे और सोशल मीडिया पर वीडियो पोस्ट करते रहे। ऐसे में हम आपको ये वीडियो तो नियम और कानून को देखते हुए नहीं दिखा सकते हैं और दूसरों की पर्सनल लाइफ को भी ऐसे हम आपको स्क्रीन पर नहीं दिखा सकते हैं, लेकिन तस्वीरों को देखकर आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से दोनों पत्नियों के बीच एक पति को लेकर लड़ाई हुई है। आपका आप क्या कुछ कहना है ऐसे मामलों पर, अपनी राय हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और साथ ही इस वीडियो को साझा भी करें ताकि लोगों को भी पता चल सके कि जिस तरीके से दुनिया बदल रही है ऐसे में रिश्ते ना बदले बल्कि रिश्तों को टाइम दे, यानी कि समय के साथ सभी रिश्ते सही हो जाते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि अगर एक समय में आपका रिश्ता कमजोर हो चुका है, रिश्ते में बन नहीं रही है सामने वाले पार्टनर के साथ, तो आप वो रिश्ते को छोड़ किसी और के साथ रिश्ते बनाएं। तो आपकी क्या राय है जरूर बताएं और साथ ही अन्य खबरों को देखने के लिए देखते रहे Janta Junction. धन्यवाद।